Hello everyone, test of knowledge में आपका स्वागत है। सफलता की कुंजी। अब तैयारी हम करेंगे स्लोगन के साथ। मैं तरुण कुमार शर्मा। हिस्ट्री की क्लासेस में आज हमारा जो टॉपिक है वो Battle of Wandiwash, मतलब थर्ड कर्नाटक वॉर। वांडिवाश की लड़ाई, जिसे तीसरा कर्नाटक युद्ध भी कहा जाता है, जो सत्रह सौ अंठावन से सत्रह के बीच में लड़ा गया था, मतलब 1758 से 1763 के बीच में लड़ा गया था। इसके पहले हमने first Karnataka war, second Karnataka war हमने कवर कर लिया। आप सारे वीडियोस प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले टेस्ट ऑफ नॉलेज की तरफ से जो टाइम टेबल दिया गया वो देख लेते हैं कुछ बदलाव के साथ। सुबह के आठ बजे करंट अफेयर्स जो पहले चार बजे हुआ करता था, दोपहर के चार बजे एग्जाम की बात जो मंडे और फ्राइडे कवर करवाई जाती है, और साथ ही साथ दोपहर के चार बजे अब हिस्ट्री की क्लासेस नहीं होगी, क्योंकि हिस्ट्री की क्लासेस हमने ऑलमोस्ट बहुत सारे चैप्टर्स कवर कर लिए हैं, बहुत सारे पार्ट कवर हो चुके हैं हमारे। अब हम एक सेशन शुरू करने वाले हैं जो मैं काफी दिनों से आपसे डिस्कस कर रहा हूं। अनाउंसमेंट चल रही है GK one liner by test of knowledge. तो GK one liner Tuesday and Thursday अब कवर करवाया जाएगा। तो इसका मतलब है कमिंग ट्यूसडे जो है उसमें हम जीके वन लाइनर से शुरू करेंगे, क्योंकि अब हमारा ये हिस्ट्री ऑलमोस्ट कवर हो चुका है। और जब हम यहाँ 9000 जीके वन लाइनर कवर कर लेंगे उसके बाद फिर से हिस्ट्री की क्लासेस हमारी शुरू होगी, वो भी 1857 के वॉर से लेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप जाके पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम चैनल से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। हिस्ट्री की क्लासेस कंटिन्यू चल रही है। आज हमारा ये लास्ट लेक्चर है, आप सारे वीडियोस प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं। 9000 GK one liner by test of knowledge, ये डेली 100 एमसीक्यू के ऊपर हमारी बात होगी। एग्जाम की बात ये 5 जून से कंटिन्यू है, सारे वीडियोस प्लेलिस्ट पे जाकर आप देख सकते हैं। How to prepare for SSC exam at home, घर बैठे SSC की तैयारी कैसे करें। अगर आप SSC के एस्पिरेंट्स हैं तो कमेंट बॉक्स पर बताइए ताकि आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट शिक्षा उपलब्ध कराई जा सके। कैरियर स्नाइपर की तरफ से ऑनलाइन क्लासेस शुरू होने वाली है, नीचे दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर SSC, CDS, NDA, RBI, rail, bank और भी बहुत सारे एग्जाम की तैयारी करवाई जा रही है। एसडी सर कॉम्पिटेटिव क्लासेस, यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो चुकी है। ये सेकंड बैच कंटिन्यू चल रहा है जो 15 तारीख से शुरू हो चुका है। और एक first of August, first week of August से डब्ल्यूबीसीएस की भी क्लासेस शुरू हो जाएगी। तो आप आ, जितने जल्दी हो सके डब्ल्यूबीसीएस में ज्वाइनिंग ले सकते हैं। रीजनिंग की क्लासेस मैं ले रहा हूं, specially for Bengali medium student. चलिए शुरू करते हैं Battle of Wandiwash या फिर थर्ड कर्नाटक वार आप कह सकते हैं, लेकिन बैकग्राउंड मैं समझाने की कोशिश करूंगा, ध्यान से सुनना है आपको। इसे सप्त सप्तवर्षीय युद्ध भी कहा जा सकता है क्योंकि ये सात वर्षों तक चला था, सेवन ईयर्स तक चला था।
यहाँ पर यूरोप और अमेरिका में एक्सटेंड को लेकर ये जिस तरीके से था उसी तरीके से 1760 में 1760 में वांडीवाश की लड़ाई में क्या होता है, आयरकूट जो रहते हैं वो अंग्रेजों के तरफ से रहते हैं और लल्ली जो फ्रांसीसी गवर्नर होते हैं, तो यहाँ पर उनके बीच यह युद्ध माना जाता है। और यहाँ पेरिस की संधि होती है 1763 में और यहाँ पर फ्रांसीसियों की हार होती है और फ्रांसीसियों को कुछ प्रावधानों को, कुछ नियमों को मानना पड़ता है। क्या वो नियम क्या होते हैं कि भारत में वो केवल व्यापार करेंगे, कि ओनली बिजनेस करेंगे, कारखाने जो थी उनमें किलेबंदी नहीं करेंगे, फोर्ट नहीं क्रिएट करेंगे और भारत में सेना नहीं रखेंगे, मतलब आर्मीज को नहीं रखेंगे। तो ये है पूरी कहानी थर्ड कर्नाटक वार की, तृतीय कर्नाटक युद्ध की। अब मैं आगे बढ़ता हूं, चलिए देख लेते हैं। अब स्टार्ट करें अब यहां से आगे बढ़ना। कलर सिलेक्शन कर लेता हूं, ओके देख लेते हैं। तो ये बात हो रही है हमारी the Battle of Wandiwash was an attempt by the French to acquire the fort of Wandiwash present in Tamil Nadu. This attempt was foiled by the British forces under the command of British Lieutenant General Sir Eyre Coote, which led to the Battle of Wandiwash or Third Karnataka War. वांडीवाश की लड़ाई फ्रांसीसी द्वारा लड़ाई तमिलनाडु में मौजूद वांदावासी के किले को हासिल करने का एक प्रयास था। British lieutenant general sir Eyre Coote की कमान के तहत ब्रिटिश सेना द्वारा इस प्रयास को नाकाम कर दिया गया था, जिसके कारण वांडीवास या तीसरे कर्नाटक युद्ध की लड़ाई हुई थी। यहाँ देख सकते हैं इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट हैं। Facts about the third Karnataka war और बैटल ऑफ वांडीवास। तीसरे कर्नाटक युद्ध या वांडीवास की लड़ाई के बारे में जो तथ्य है वो देख लेते हैं। किनके किनके बीच में हुआ? Fought between the French and the British. British, फ्रांसीसी और ब्रिटिशों के बीच में ये लड़ाई हुई। पीपल इन्वॉल्व, कौन कौन इन्वॉल्व थे? काउंट दे लाली फ्रेंच जनरल थे ये, और British lieutenant general sir Eyre Coote. इसमें शामिल लोग कौन कौन थे? काउंट दे लैली जो फ्रेंच जनरल थे और British lieutenant general sir Eyre Coote इसके नेतृत्व में थे। कब हुआ ये? वेन 1758 से 1763 के बीच में हुआ। कहाँ हुआ? कर्नाटक, साउथ इंडिया में जो है, दक्षिण भारत में है वहां पर। रिजल्ट क्या हुआ? ब्रिटिश विक्ट्री हुई, मतलब ब्रिटिश की जीत हुई। Course of the third Karnataka war, मतलब तीसरे कर्नाटक युद्ध का क्या पाठ्यक्रम रहा, क्या बैकग्राउंड रहा, वो देख लेते हैं। The Seven Years War broke out in Europe and once again England and France were pitted against one another. Europe में सात वर्षों का युद्ध छिड़ गया और एक बार फिर इंग्लैंड और फ्रांस एक दूसरे के खिलाफ हो गए।
After the Battle of Plassey in 1757, the British forces wrested Chandannagar in Bengal from the French. सत्रह में प्लासी के युद्ध के बाद फ्रांसीसी से ब्रिटिश सेनाओं ने चंद्रनगर मतलब बंगाल में जो है पर हमला किया था। The French under Count de Lally captured Fort Saint George and attacked the English to acquire Madras. Count de Lally के तहत फ्रांसीसी ने फोर्ट सेंट जॉर्ज पर कब्जा कर लिया और मद्रास का अधिग्रहण करने के लिए अंग्रेजों पर हमला किया। But he was defeated by English forces under Sir Eyre Coote in the Battle of Wandiwash in 1760. लेकिन वह 1760 में वांडिवाश की लड़ाई में सर आयरे कोटे के तहत अंग्रेजी सेनाओं से हार गए थे। तो एक्चुअली वांडिवाश की लड़ाई कब हुई थी? 1760 में, ये आपको बस याद रख लेना है। आगे देखते हैं। The French lost their Indian possessions including Pondicherry, Mahe, Gingee and Karaikal, Karaikal to the British. फ्रांसीसी ने अपनी भारतीय संपत्ति को खो दी जिसमें पौंडीचेरी, माहे, गीगी और कराईकल शामिल थे। The war ended with the Treaty of Paris in 1763. 1763 में पेरिस संधि के साथ ये क्या हुआ? युद्ध समाप्त हुआ। As per the treaty, Chandannagar and Pondicherry were, were returned to France, but they were barred from fortified them or having troops in, in them. They could only have trading activities. संधि के अनुसार चंद्रनगर और पौंडीचेरी को फ्रांस वापस कर दिया गया था। मतलब अब फ्रांसीसियों को चंदन नगर और पौंडीचेरी वापस दे दिया गया, लेकिन उन्हें रोकना या उसमें सैनिकों को रखने में रोक लगा दी गई। वह केवल व्यापार की गतिविधियां कर सकते थे। मतलब ये कहा गया ब्रिटिशर्स के द्वारा कि फ्रांसीसी अब सिर्फ इंडिया में बिजनेस कर पाएंगे, ना ही वो सेना रख पाएंगे, ना ही फोर्ट बना पाएंगे। गाइज आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि CHANAKYA LIVE ये हमारा न्यू यूट्यूब चैनल है। यहाँ पर मैथ और रीजनिंग की क्लासेस करवाई जा रही है, तो कंटिन्यू मैथ के लेक्चर चल रहे हैं। रात के 9 बजे वेडनेसडे एंड सैटरडे हम कवर करते हैं, मतलब पूरे 7 दिन हम लेक्चर ले रहे हैं। ऊपर आपने देखा था कि हमने और कुछ डे दिखाया और नीचे मैथ नहीं लिखाया गया था ऊपर, तो नीचे मैथ के बारे में आपसे चर्चा की जा रही है। परसेंटेज के ऊपर हमने 3 लेक्चर कवर कर लिए हैं, आप सारे वीडियोस प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। सॉरी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप जाकर वहां देख सकते हैं, क्योंकि ये CHANAKYA LIVE ये हमारा न्यू यूट्यूब चैनल है ओनली मैथ और रीजनिंग के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। थर्ड कर्नाटक वार रिजल्ट क्या हुआ? तीसरे कर्नाटक युद्ध का परिणाम क्या हुआ? Effect of the third Carnatic war, तीसरे कर्नाटक युद्ध का प्रभाव। French hopes of building an empire in India were completely dashed.
भारत में एक साम्राज्य के निर्माण की फ्रांसीसी उम्मीद पूरी तरह से धराशाही हो गई थी कि फ्रांसीसी सोच रहे थे कि भारत में अपने साम्राज्य का विस्तार करेंगे, लेकिन धीरे धीरे ये सपना उनका टूट गया। This established Britain as a paramount European power in India. The path was clear for the establishment of a British colonial rule in India. इसने अंग्रेज ब्रिटेन को भारत में सर्वोपरि यूरोपीय शक्ति के रूप में स्थापित किया। भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन की स्थापना के लिए रास्ता साफ था, क्योंकि ये आखिरी शक्ति ऐसी थी जो ब्रिटिश विदेशियों में जो फॉरेन शक्ति थी, जो फॉरेन की शक्ति थी, जो इसके ब्रिटिश के सामने एक बाधा उत्पन्न कर रही थी। अब रीजन क्या है? The reason reason for French failure, फ्रांसीसी विफलता के कारण क्या रहे हैं? Superior naval strength of the British. They could bring in soldier from Europe and also provide supply from Bengal. The French did not have any such avenue to replenish resources. अंग्रेजों की श्रेष्ठ नौसैनिक ताकत, वे यूरोप से सैनिकों को ला सकते थे और बंगाल से भी आपूर्ति प्रदान कर सकते थे। फ्रांसीसी के पास संसाधनों को फिर से भरने के लिए ऐसा कोई आय नहीं था। The French army had a strength 300 European cavalry, 2250 European infantry, 1300 sepoy soldier, 3000 Marathas and 16 pieces of artillery, while the English deployed about 80 European horses, 250 native horses, 1900 European infantry, 2100 sepoy. फ्रांसीसी सेना के पास 300 यूरोपीय कैवलरी, 2250 यूरोपीय पैदल सेना, 1300 सिपाही, 3000 मराठ और 16 तोपें थी, जबकि अंग्रेजों के में अंग्रेजी में 80 यूरोपीय घोड़े, 250 मूल निवासी घोड़े, 1900 यूरोपीय इन्फेंट्री और 2100 सिपाही तैनात थे। आप समझ सकते हैं क्या पावर रही होगी। Britain had Madras, Bombay and Calcutta, three important parts posts. In contrast, the French had only one strong post, Pondicherry. This meant that if Pondicherry was captured, the French had little hope of recovery, but Britain could really rely on any of the other two bases in uh, if one was captured. Britain में मद्रास, बॉम्बे और कलकत्ता तीन महत्वपूर्ण पद थे। इसके विपरीत फ्रांसीसी के पास केवल एक मजबूत पद था, वो भी पौंडीचेरी। इसका मतलब यह था कि पौंडीचेरी पर कब्जा कर लिया गया था तो कर लिया गया तो फ्रांसीसी को वसूली की बहुत कम उम्मीद थी, लेकिन अगर एक को पकड़ लिया जाता तो ब्रिटेन अन्य दो ठिकानों पर भरोसा कर सकता था। इसका मतलब साफ है कि जो फ्रेंच था उसके पास एक ही मेन पावर वाली जगह थी, वो भी पौंडीचेरी। अगर वो भी कैप्चर कर लिया जाए तो अब फ्रेंच क्या होते, कमजोर पड़ जा रहे थे। लेकिन अगर ब्रिटिश के पास तीन जगह थी, अगर उसे कैप्चर कर भी लिया जाता कोई भी एक, तो उसे फर्क नहीं पड़ता, उसका काम वैसे भी चलता रहता। The victory at the battle of Plassey open up the British to rich area namely Bengal. Plassey के युद्ध में जीत ने अंग्रेजों को एक समृद्ध क्षेत्र अर्थात बंगाल में खोल दिया, मतलब रास्ता बन चुका था बंगाल में अब अंग्रेजों के लिए। The British had many capable and able soldiers like Robert Clive, Stringer, Lawrence and Sir Eyre Coote. अंग्रेजों के पास रॉबर्ट क्लाइव, स्ट्रेंजर, लॉरेंस और सर आयर कोटे जैसे कई सक्षम और योग्य सैनिक थे। गाइज आपको ये बता दूं कि अगर मान लीजिए कि अगर फ्रांसीसी यहां पर जीत जाते तो आज हम अंग्रेजी नहीं पढ़ते, आज हम इंग्लिश नहीं पढ़ते, आज हम पढ़ते फ्रेंच। तो जिसकी पावर उसी की लैंग्वेज। आई होप क्लियर हुआ होगा। कमिंग क्लास हमारा टॉपिक होगा 9000 जी के one liner by test of knowledge, जिस पर 100 एमसीक्यू के ऊपर हम बात करेंगे। ओके, तो इस पे हमारी बात होगी कमिंग क्लास में। आज का सेशन कैसा लगा, अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि दूसरों की मदद हो सके। क्वेश्चन पूछे नहीं गए हैं तो रिलैक्स करिए, कोई बात नहीं, अगले टाइम बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे आपको। पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, जाके पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम चैनल से फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। CHANAKYA LIVE को सब्सक्राइब करना ना भूले मैथ और रीजनिंग के लिए। अगर आपकी मैथ कमजोर है तो आइए हमारे चैनल पर और बेफिक्र होके मैथ में एक्सपर्ट बन जाइए। और टेस्ट ऑफ नॉलेज को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, ये होता है बेल आइकन। सो गाइज मिलते हैं सुबह के चार बजे करंट अफेयर्स, सॉरी सुबह के आठ बजे करंट अफेयर्स के साथ। Thank you.